Hello friends, welcome to Apttrix E class, your learning expert. मैं Sonal Goa, your reasoning faculty. आज भी हम इंसर्टिंग द नंबर फिगर की बात करेंगे, inserting the missing number in the figure की बात करेंगे, उसी के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। अभी तो हमारी सिर्फ एक ही क्लास होनी है, अभी तो और क्लासेस हमारी इस जो चैप्टर की हैं वो होती रहेगी, ठीक है। ये तो टाइम टू टाइम आपको क्वेश्चन मिलते रहेंगे इस चीज़ के, inserting the missing number in the figure के और नंबर सीरीज के। चलो मूव करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, आपको बोर्ड पे दिख रहा है। फर्स्ट क्वेश्चन अल्फाबेटिक सीरीज का क्वेश्चन है। देखिए A E I D H L I M N question mark क्या आएगा इस क्वेश्चन में? क्वेश्चन मार्क वाले प्लेस पे कौन सा हमारा लेटर आएगा, कैसे फाइंड करोगे? इसमें हमारा कोई वैसे तो लॉजिक लग नहीं रहा, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल वन टू थ्री का भी नहीं लग रहा, फर्स्ट सेकंड थर्ड का भी नहीं लग रहा, तो क्या लॉजिक है? देखिए ए से ई जा रहा है, ए से ई जा रहा है, कितने कदम चल रहा है? चार कदम चल रहा है, बी सी डी ई, ठीक है। ई से आई जा रहा है, कितने कदम वो चल रहा है? फिर से अगेन चार कदम वो चल रहा है, क्लियर है। डी से एच जा रहा है, कितने कदम चल रहा है? डी से एच, अगेन चार कदम। एच से एल गया, अगेन चार कदम चल रहा है। इसका मतलब हमें समझ में आ गया जो इस नंबर में हमें निकालना है, मैट्रिक्स में निकालना है missing number, मिसिंग लेटर, वो क्या कर रहा है? एक सीरीज है, ए ई आई में चार चार नंबरों का गैप है, डी एच एल में भी हमारा चार चार नंबर का गैप है, तो same I M N question mark में भी हमारा चार चार नंबर का गैप होगा। वो कैसे होगा? देखिए आई से एम जा रहा है तो क्या है, जे के एल एम, चार। एम से क्वेश्चन मार्क पे चार कदम क्या होंगे? एम के बाद एन ओ पी क्यू, तो क्यू ही हमारा क्वेश्चन मार्क वाली प्लेस पे इसका आंसर होगा। कितना इजी क्वेश्चन था, कुछ नहीं करना, बस एक बार सीरीज देखना है, उसके बाद हमें फाइंड करना है जो ये हमारा मिसिंग है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक हमें डायग्राम दे रखा है, डायग्राम में हमें कुछ लेटर्स दे रखे हैं और कुछ नंबर दे रखे हैं। जब कुछ लेटर और नंबर्स दे रखे हैं तो उसको आपको पता है क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं हम अल्फा न्यूमेरिक। कोई पूछेगा नहीं, एग्जाम में आएगा नहीं, लेकिन आपको नॉलेज होनी चाहिए कि इसको क्या बोलते हैं। तो इसको बोलते हैं हम अल्फा न्यूमेरिक। तो देखिए जहाँ पे हमें दिख रहा है, यदि मैं लेटर्स की बात करूँ, लेटर्स में मेरे को दिख रहा है A E I O, A E I O तो हमारा कोई रिलेशन बना नहीं रहा, क्योंकि ए के बाद ई ठीक है, ई के बाद आई ठीक है, चार का आई के बाद तो ओ है, आई के बाद एम होता तो हम कुछ कह सकते थे, लेकिन हाँ एक रिलेशन ज़रूर बना रहा है, वो है हमारा वोवल्स का, क्योंकि ए ई आई ओ हमारे वोवल्स हैं, तो ओ के बाद नेक्स्ट वोवल क्या आएगा? You. Vowels मतलब स्वर, तो इसका मतलब ए ई आई ओ के बाद यहाँ पे आएगा हमारा यू.
लेटर्स तो हमें समझ में आ गया कि लेटर्स में जो हमें कमी थी, जिसमें हमें क्वेश्चन मार्क दे रखा था, वहां पे यू था। यदि मैं इन बाहर वाले नंबर्स की बात करूं तो ये क्वेश्चन मार्क क्या है, क्वेश्चन मार्क हमें क्या शो कर रहा है? देखिए टू से थ्री, थ्री से फाइव, फाइव से क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क से ग्यारह, टू थ्री फाइव क्या है? हमारे प्राइम नंबर है। प्राइम नंबर क्या होता है? अभाज्य संख्या है। मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग की क्लास में कि हमें सारे कंसेप्ट वो ही यूज करने जो हम नंबर सीरीज में लगाते थे। Prime number, square cube, geometric series, alternate prime number, alternate series, हम ये सब यूज़ करा है ना, वहाँ पे बहुत कुछ सीखा है कि किसके स्क्वायर में से किसको माइनस करना है, किससे इंटू करना है कि हमें आंसर आ जाए। तो सेम हमें यहीं पे फॉलो करना है inserting the number in the figure में। कैसे? देखिए टू से थ्री, थ्री से फाइव, तो फाइव के बाद हमारा प्राइम नंबर कौन सा होता है? नेक्स्ट फाइव के बाद सिक्स नहीं होता, सेवन होता है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे सेवन। इस क्वेश्चन मार्क वाले प्लेस पे हमारा प्राइम नंबर आएगा, वो आएगा सेवन। सेवन के बाद एट नहीं आता, नाइन वो हमारा और नंबर ज़रूर है लेकिन प्राइम नंबर नहीं है, टेन तो बिल्कुल भी नहीं, इलेवन, इलेवन हमारा प्राइम नंबर है। तो यहाँ पे हमने क्या ले रखा है? इलेवन। तो क्लियर है, इस क्वेश्चन में हमने क्या करा, पहले वोवल्स देखे, उसके बाद प्राइम नंबर्स का है। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है seven six question mark one three seven six four two one five twelve nine two five four nine nine four one seven eight nine. ऐसा हमें कोई क्वेश्चन दे रखा है, सर्कल्स में कुछ नंबर है, हमें फाइंड करना है ये कि यहाँ पे क्या आएगा, हमें ये फाइंड करना है। हम कैसे फाइंड करेंगे? यदि मैं नीचे से स्टार्ट करूँ, मैं बॉटम से स्टार्ट करूँ तो मुझे क्या दिख रहा है? Seven eight nine, seven eight nine मुझे कुछ दिख रहा है। उसके बाद फोर नाइन नाइन फोर वन। यदि मैं सेवन एट नाइन की बात करूँ, यदि मैं एट प्लस सेवन करूँ तो कितना आएगा? पंद्रह। पंद्रह और नौ का कोई रिलेशन है? नहीं। यदि मैं एट प्लस नाइन करूँ तो कितना आएगा? सत्रह। सत्रह का कोई रिलेशन है? नहीं। यदि मैं सेवन प्लस नाइन करूँ तो कितना आ रहा है? सिक्सटीन। सिक्सटीन आएगा। आपको पता है सिक्सटीन है वो यदि दो से डिवाइड करेंगे तो हमारा क्या बनेगा? एट बनेगा। यदि मैं सिक्सटीन को डिवाइड करूंगी टू से तो बनेगा मेरा एट, ऐसे ही बनेगा ना भाई। यदि मैं सेवन और नाइन को प्लस करूँ और उसे डिवाइड करूँ टू से तो आ रहा है मेरा एट। ऐसे हम ऊपर चेक करते हैं। हम क्या करेंगे, बीच वाली रो है ना, ये हमारे बीच वाला जो कॉलम है इसको छोड़ देते हैं, बाकी के दोनों साइडों को प्लस कर देते हैं और उसे डिवाइड करते हैं टू से। देखिए हम यदि मैं इस क्वेश्चन की बात करूं सेकेंड रो की, तो four plus nine, four plus nine and four plus one and four plus one, तो कितना आया? चार चार आठ, आठ और एक नौ, नौ और नौ अट्ठारह, तो ये आया हमारा एटीन। यदि मैं एटीन को डिवाइड करूँ टू से तो आ जाएगा मेरा नाइन। यदि मैं एटीन को डिवाइड करूँ टू से तो आ जाएगा मेरा नाइन, तो नाइन ही है ये, ठीक है। यदि मैं बात करूँ यदि मैं बात करूँ two one five twelve nine two two five की, यदि मैं इन सबको प्लस करूँ तो कितना आएगा, two plus one plus five, पाँच छः सात और आठ, आठ और नौ दस, उन्नीस, उन्नीस और पाँच चौबीस, चौबीस आएगा। यदि मैं इन सबको प्लस कर रही हूँ तो मेरा आ रहा है चौबीस। यदि मैं चौबीस को डिवाइड करूंगी टू से तो क्या आएगा, ट्वेल्व, ट्वेल्व बन रहा है ना, ट्वेल्व बन रहा है, क्लियर है। यदि मैं वन थ्री सेवन सिक्स फोर की बात करूं और इन सबको ऐड करूं बस बीच वाले कॉलम को छोड़ के, क्या हमारा आंसर बनेगा? देखिए one three seven, one plus three plus six plus four, आराम से six plus four ten, ten plus three thirteen, thirteen plus one fourteen. यदि मैं फोर्टीन को डिवाइड करूंगी टू से तो क्या आएगा मेरा, सेवन आएगा, तो सेवन ही बन रहा है भाई। अब हमें फाइंड करना है जो हमें पूछा गया है कि क्वेश्चन मार्क वाली प्लेस पे क्या आएगा। यदि मैं क्वेश्चन मार्क वाली प्लेस को x मान लूं, यदि मैं इसे x मान लूं तो आराम से सॉल्व कर सकते हैं, मैथ तो भी सबने करी है। देखिए यदि मैं सेवन प्लस एक्स कर दूं और उसे डिवाइड करूं टू से तो वो मेरे इक्वल होगा सिक्स के, वो ही मेरे इक्वल होगा ना सिक्स के, तो छः दूनी बारह, सेवन प्लस एक्स और छः दूनी बारह, एक्स कितना आ गया, बारह में से सात गए कितना आता है पाँच, तो एक्स आया मेरा पाँच, तो जो हमारा क्वेश्चन मार्क है उस पर आंसर आएगा मेरा पाँच, एक्स इज इक्वल टू में फाइव। यदि मैं सेवन प्लस फाइव करूँ और ट्वेल्व आए, ट्वेल्व को मैं डिवाइड करूँ टू से तो आएगा मेरा सिक्स। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें ये डायग्राम दे रखा है, ठीक है। ये डायग्राम क्या पूछ रहा है, देखिए ये पूछ रहा है इस क्वेश्चन मार्क वाली प्लेस पे क्या आएगा। सबसे इजी क्वेश्चन, मुझे देखते ही समझ में आ गया इस क्वेश्चन मार्क वाली प्लेस पे क्या ही हमारा आंसर बनेगा। देखिए यदि मैं इस पच्चीस, नाइन और सोलह, वन ट्वेंटी वन, एट्टी वन और थर्टी सिक्स को देखूँ तो क्या है, किसी के स्क्वायर है, किसी ना किसी नंबर के ये स्क्वायर है। तो अब देखते हैं, चेक करते हैं। ट्वेंटी फाइव किसका है, फाइव का। सिक्सटीन किसका है, फोर का। नाइन किसका है, थ्री का। वन ट्वेंटी वन किसका है, ग्यारह का। एट्टी वन किसका है, नाइन का। थर्टी सिक्स किसका है, सिक्स का। इतना बात क्लियर है। मैं इन नंबर्स को देखूं, इसको देखूं मैं फोर थ्री फाइव, मुझे एक बात समझ में आ रही है, ये फोर, ये फोर, ये थ्री और ये फाइव है। तो मैंने कैसे लिया फोर थ्री फाइव, Four three five anti clockwise मैंने घुमा दिया और अंदर जाके लिख दिया। पहले मैंने ये जाना कि ये किसके स्क्वायर है, उन नंबर्स को मैंने जान लिया तो मैंने उन्हें एंटी क्लॉकवाइज लिख दिया फोर थ्री फाइव। अब मैं इसकी बात करूं, अब मुझे तो पता है ये नाइन का है, ये इलेवन का है, ये सिक्स का है, तो मुझे क्या करना है, बस एंटी क्लॉकवाइज लिखना है। कैसे? Nine six eleven, nine six eleven, बस मुझे एंटी क्लॉकवाइज ही तो लिखना है। तो इसका आंसर आ गया मेरा नाइन सिक्स और इलेवन। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा eighty four fourteen twelve, eighty one eighteen और nine, eighty eight eleven and question mark. देखो इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे हम। देखो आपको पता है यदि मैं 84 को डिवाइड करूं 12 से, यदि मैं 84 को डिवाइड करूं 12 से तो कितना आएगा? सेवन, सेवन आएगा ना। यदि मैं सेवन को इंटू करूं टू से तो कितना आया? फोर्टीन। देखो यदि मैं 84 को डिवाइड करूं 12 से, ठीक है, जो आंसर आएगा उसे इंटू करूं टू से तो आएगा मेरा 14, आएगा भाई 14। तो नेक्स्ट में क्या है मेरा, यदि मैं सेम 81 को डिवाइड करूं 9 से तो कितना आएगा? नौ, नाइन इंटू में नाइन एट्टी वन। नाइन को यदि मैं इंटू करूं टू से तो आएगा मेरा 18, आएगा ही मेरा 18। क्लियर है? यदि मैं बात करती हूँ किसी और की, मैं बात करती हूँ इस क्वेश्चन की जो हमें फाइंड करना है उसे कैसे करेंगे। यदि मैं 88 को डिवाइड करूँ 11 से तो कितना आएगा? 11 इंटू में 8, 88 तो 8 से डिवाइड होगा। 8 को मैं किससे इंटू करूंगी? यहाँ पे मैं किससे कर रही थी? इंटू 2 से कर रही थी, तो मैं यहाँ पे भी क्या करूंगी, 8 इंटू में 2 तो कितना आ गया? 16। तो मेरा क्वेश्चन मार्क वाली प्लेस पे आंसर आएगा 16। 16 इसका करेक्ट आंसर होगा। कितना इजी क्वेश्चन था, कुछ नहीं कर रहे हैं हम, बस उठा रहे हैं क्या, इसको पहले डिवाइड कर रहे हैं, डिवाइड के बाद जो आंसर आ रहा है उसे इंटू कर रहे हैं 2 से। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी बोर्ड पे, ये क्वेश्चन आपको दे रखा है, आपको फाइंड करना है ये वाली टर्म, ये क्या होगी। ठीक है, अब देखते हैं कि कैसे फाइंड करेंगे। ठीक है, देखो यदि मैं बात करूं पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह और चार दूनी आठ नहीं बन पा रहा, पाँच दूनी दस, चार तीन बारह नहीं बन पा रहा, ना कुछ ऐड हो रहा ना कुछ हो रहा। हम पहले कंपेयर करते हैं कि क्या बन सकता है। फिर मैंने थोड़ा सा दिमाग लगाया, मैं यदि इनका स्क्वायर कर दूँ कुछ माइनस कर दूँ जब तो बन सकता है। यदि मैं पाँच पंजे पच्चीस और तीन तीन नौ में से इन दोनों का स्क्वायर घटा दूँ, ठीक है, तो हमारा ट्वेंटी एट आ रहा है। पाँच पच्चे पच्चीस प्लस नौ कितना हुआ, नौ पाँच चौदह, चौंतीस, चौंतीस में से यदि मैं सोलह और चार बीस माइनस करूंगी, नहीं हो रहा भाई, ठीक है। मैंने फिर कुछ सोचा, मैंने क्या सोचा, यदि मैं five square plus four square minus three square minus two square करूंगी, क्या मेरा ट्वेंटी एट आएगा? चेक करते हैं। पाँच पंजे पच्चीस, चार चौक सोलह, तीन तीन नौ, दो दूनी चार। देखिए पच्चीस और सोलह कितने होते हैं? इकतालीस। नौ और चार कितने होते हैं? तेरह। मैं यदि इकतालीस में से तेरह को माइनस करूंगी तो बिल्कुल मेरा ट्वेंटी एट आएगा, बिल्कुल मेरा ट्वेंटी एट आएगा। क्लियर है? क्या करा है हमने? कुछ नहीं करा, हमने बॉटम और अपर वाले को प्लस करा है स्क्वायर करके और जो लेफ्ट और राइट है उन्हें माइनस करा है स्क्वायर करके, और मेरा आंसर आ गया इक्वल में ट्वेंटी एट। अब मैं सेम इस क्वेश्चन को करती हूँ। इस क्वेश्चन को देखो कैसे करते हैं। अपर क्या है? एट स्क्वायर, बॉटम क्या है? फोर स्क्वायर, लेफ्ट क्या है हमारा? एट स्क्वायर, राइट में हमें देर है क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क को मांग लेते हैं हम एक्स, तो हमने क्या लिख दिया यहाँ पे? X square is equal to में ट्वेल्व। देखो एट से एट तो कैंसिल हो जाएगा भाई, तो मैथ में पढ़ा ही है। फोर इंटू में four sixteen minus x square is equal to में ट्वेल्व, ठीक है। अब आपको पता है लेफ्ट हैंड साइड लेके जाओ, राइट हैंड साइड लेके जाओ, प्लस माइनस माइनस प्लस, ये सारी चीजें आपको पता है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। Sixteen minus twelve four is equal to में एक्स स्क्वायर। अब फोर किसका स्क्वायर होता है? टू का। फोर किसका स्क्वायर होता है? टू का स्क्वायर होता है। तो हम इसे कंपेयर कर सकते हैं, तो टू क्या आ गया हमारा? एक्स आ गया, टू आ गया मेरा एक्स। तो इस वाले में क्या आंसर आएगा? इसका आंसर आएगा मेरा x is equal to में टू। यदि मैं अठ टू चौसठ, चार सौ सोलह, अठ टू चौसठ, दो दूनी चार माइनस करूंगी तो मेरा आंसर आएगा सोलह में से चार गए बारह, तो यही हमारा आंसर होगा, दो ही हमारा इसका करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव कर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है हमें, एक सर्कल दे रखा है। सर्कल में मुझे बताना है कि ये जो है टर्म है ये क्या होगी, Missing Number निकालना है। Missing Number कैसे निकालेंगे इस क्वेश्चन में? यदि मैं बात करूं इस क्वेश्चन की तो मेरे को ये दिख रहा है फाइव को, यदि मैं फाइव को इंटू करूं टू से तो कितना आएगा? दस। ठीक है, यदि मैं दस में से आठ लाना है मेरे को तो दस में से क्या माइनस करूं? दो को माइनस करूं तो आ जाएगा मेरा आठ, बिल्कुल आएगा। चलो सेम मैं अब आठ से तेरह लाना है, कैसे लाऊं? मुझे पता है एट इंटू में टू सिक्सटीन होता है। सिक्सटीन से के लिए मुझे तेरह लाना है, सिक्सटीन से मैं तेरह कैसे पहुंचूं? यदि मैं माइनस थ्री कर दूं तो हो जाएगा मेरा तेरह, बिल्कुल आएगा। तेरह से बाईस जाना है तो तेरह से बाईस में मैं क्या करूं? तेरह दूनी छब्बीस, छब्बीस में मैं क्या माइनस करूं कि मैं बाईस तक पहुंच जाऊं? मैं चार को माइनस करती हूँ तो बाईस आ गया। अब आपको एक चीज़ दिख गई, एक पैटर्न आपको फॉलो दिख गया। क्या दिखा? इंटू टू कर रहे हो, इंटू टू करने के बाद कुछ ना कुछ माइनस कर रहे हो। क्या माइनस करो? Minus two, minus three, minus four. एक क्वेश्चन को लाने के लिए, एक आंसर को लाने के लिए आप कुछ तो इंटू कर रहे हो। इंटू तो आपको पता है टू है, माइनस क्या करो, एक एक कदम आप बढ़ रहे हो माइनस में। पहले टू करा, फिर थ्री, फिर फोर। अब बाईस की बारी आई। यदि मैं इस बाईस की बात करूं, देखिए बाईस को मैं इंटू करूं टू से तो कितना आया? फोर्टी फोर। ठीक है, फोर्टी फोर में मैं किससे माइनस करूं? फाइव को, तो कितना आ गया? थर्टी नाइन। क्लियर है कैसे? Two, three and four and five. अब थर्टी नाइन से मुझे क्वेश्चन मार्क जाना है, थर्टी नाइन से मुझे क्वेश्चन मार्क जाना है तो मैं क्या करूंगी? थर्टी नाइन को इंटू करूंगी टू से, तो कितना आ गया? सेवेंटी एट। माइनस क्या करना है? Two, three, four and five, five के बाद सिक्स। यदि मैं सेवेंटी एट में माइनस करूँ सिक्स को तो आएगा मेरा सेवेंटी टू। तो इसका मतलब थर्टी नाइन के बाद इस प्लेस पे मेरा नंबर आएगा सेवेंटी टू। सेवेंटी टू ही हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा आपको। ये क्या क्वेश्चन है? क्वेश्चन बहुत इजी है। देखो यदि मैं क्वेश्चन को सॉल्व करूं, मुझे देखते ही पता चल रहा है eight plus six, eight plus six कितना होता है? फोर्टीन। एट प्लस सिक्स कितना होता है? फोर्टीन। यदि मैं फोर्टीन को डिवाइड करूं टू से तो कितना आएगा? Seven. Eight plus six is equal to में फोर्टीन, फोर्टीन को डिवाइड करूँ टू से तो मेरा आ गया सेवन। कितना इजी, तो कुछ नहीं करना, ऊपर वाले जो दोनों ब्लॉक हैं उन्हें प्लस करना, उसे डिवाइड करना है टू से। Seven plus nine, seven plus nine सोलह, नाइन प्लस सेवन सोलह, सोलह को मैं डिवाइड करूंगी टू से तो कितना आएगा? एट, तो एट ही है। ठीक है, जो हमें फाइंड करना है इस क्वेश्चन मार्क पे, वो हमें फाइंड करना है कि क्या टर्म है, क्या हमारा उसका आंसर होगा। हम क्या करेंगे? थ्री प्लस तेरह तो कितना आया? तीन तीन नौ, तीन तीन छः, एक सोलह, सॉरी थर्टीन प्लस थ्री होता है मेरा सिक्सटीन। सिक्सटीन को यदि मैं डिवाइड करूंगी टू से तो मेरा आंसर आएगा एट। तो इस क्वेश्चन मार्क वाली प्लेस पे भी हमारा आंसर आएगा एट। क्लियर है? कुछ नहीं कर रहे थे हम, दो ब्लॉक को ऊपर वाले ब्लॉक को प्लस कर रहे थे, प्लस करने के बाद उसे डिवाइड कर रहे थे टू से। ठीक है, इजी क्वेश्चन तो बहुत ज्यादा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके बोर्ड पे आपको दिख रहा है, बताइए इसका आंसर क्या होगा। थोड़ी सी आप देखिए, आपको मिलते हैं कितने सेकंड में आपको दूं, बताइए। मैं आपको देती हूँ इस क्वेश्चन को करने के सिर्फ नाइन सेकेंड, क्योंकि ये नाइन सेकेंड का ही क्वेश्चन है। इसको मैंने उठा के यहाँ पे लिख दिया, कुछ नहीं है इस क्वेश्चन को नाइन सेकेंड मैंने आपको दिए, जल्दी करिए। देखो भैया तो बच भी गया, देखो कैसे है ये क्वेश्चन, कुछ नहीं है। थ्री प्लस वन कितना आता है, फोर। थ्री प्लस वन आया मेरा फोर। तेरह में यदि मैंने करा थ्री प्लस वन आया मेरा four. Nine plus one nineteen है तो वन प्लस नाइन कितना है टेन। और मैं जब इन दोनों को प्लस करूंगी तो आएगा मेरा फोर्टीन। फोर्टीन को जब मैं डिवाइड करूंगी टू से आएगा मेरा सेवन। कुछ था इस क्वेश्चन में, कुछ भी नहीं था। One plus three four plus nine, one plus nine ten, ten plus four fourteen, fourteen को डिवाइड करा टू से तो आया मेरा सेवन। ठीक है, अब इसकी बात करते हैं। Five plus three eight, two plus six eight, eight plus eight sixteen, sixteen को डिवाइड करा टू से तो आया मेरा एट, एट है। कुछ नहीं कर रहे हैं हम, ऊपर वाले दोनों नंबर हैं उन्हें हम ऐड कर रहे हैं, ऐड करने के बाद उन्हें ऐड करने के बाद हम कर रहे हैं डिवाइड बाय टू। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Six plus three nine, six plus six twelve, six plus six twelve, six plus three nine, six plus six twelve, twelve plus nine कितना आया इक्कीस। इक्कीस को जब मैं डिवाइड करूंगी टू से तो कितना आएगा टेन पॉइंट फाइव, तो टेन पॉइंट फाइव ही इसका आंसर होगा। कोई फर्क है, कुछ भी समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? सब सारा आपको समझ में आ रहा होगा क्योंकि क्वेश्चन ही मुश्किल नहीं है, क्वेश्चन ही इजी है। बस दोनों नंबर को आपस में जोड़ रहे हैं, पहले खुद के साथ जोड़ा फिर एक दूसरे के साथ जोड़ा और उसे डिवाइड किया टू से। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए एक क्वेश्चन दे रखा है eighteen fifteen five four nine twelve nine two two five nineteen twenty one eight zero two. इसमें हमें ऑप्शन वो ही नहीं देगा हमें क्या फाइंड करना है। ये समझ लीजिए यहाँ पे आपके लिए कुछ नहीं है और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है। ठीक है, ये आप समझ लीजिए कि क्वेश्चन मार्क है, आपको फाइंड करना है कि वहाँ पे क्या आएगा, कैसे फाइंड करोगे। देखिए यदि मैं 18 और 15 की बात करूं तो क्या आएगा आपको समझ में? मुझे इससे एक चीज़ जरूर समझ में आ रही है, बारह नौ और दो सौ पच्चीस में मैंने मैथ में कहीं पढ़ा था बारह नौ और पंद्रह का ट्रिपलेट होता है। यदि मैं बारह का स्क्वायर और नाइन का स्क्वायर कर दूं तो वो फिफ्टीन स्क्वायर के इक्वल होता है। ये मैंने पढ़ा था अपने मैथ में, पाइथागोरस थ्योरम सबको पता ही होगी। तो आप क्या करोगे, यहाँ से चेक कर सकते हो, twelve square plus nine square कितना आया, बारह का स्क्वायर वन फोर्टी फोर नाइन का स्क्वायर एट्टी वन, तो कितना आया दो सौ पच्चीस। बिल्कुल भाई, मैंने तो बिल्कुल सही पढ़ा था, मैंने बिल्कुल सही पढ़ा था और आपने भी पढ़ा ही होगा यदि मैथ को अच्छे से ढंग से पढ़ता है तो, ठीक है। बारह का square plus nine square one forty four plus eighty one is equal to दो सौ पच्चीस। चेक करते हैं अपने पहले वाले ग्राफ पे। पहला वाला ग्राफ क्या है, एटीन का स्क्वायर प्लस फिफ्टीन का स्क्वायर कितना है, थ्री टू फोर प्लस दो सौ पच्चीस, पाँच चार नौ दो दो चार तीन और चार तीन और दो पाँच। तो मेरा इसको भी प्लस करके इसका स्क्वायर के बाद प्लस करने के बाद आंसर आ रहा है five four nine, five four nine आ रहा है। एटीन का square plus fifteen square is equal to में third side, same twelve square plus nine square is equal to में थर्ड साइड। नाइनटीन का स्क्वायर कितना होता है हमारा थ्री सिक्स वन, ट्वेंटी वन का स्क्वायर कितना होता है फोर फोर वन। जब हम इन दोनों को प्लस करोगे तो क्या आएगा, एक और एक दो, छः और चार दस, चार पाँच छः सात और एक आठ। तो इन दोनों का स्क्वायर करके प्लस करके जो मेरा आंसर आया वो एट जीरो टू था। तो यहाँ पे भी यदि मैं इसे रफ कर दूंगी तो यहाँ पे भी हमारा आंसर एट जीरो टू है, जो टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है। तो एट जीरो टू इसका आंसर होगा, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क आना चाहिए था। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखो ये क्वेश्चन है, खुद का बनाया हुआ क्वेश्चन है मेरा। इसमें आपको फाइंड करना है यहाँ पे क्वेश्चन मार्क क्या हैगा, ठीक है। तो आप कैसे फाइंड करोगे? यदि मैं इस क्वेश्चन को ध्यान से देखूं, मैं फर्स्ट और सेकंड रो की मैं बात करूं, क्या है four three five six two five eight seven, मैं इन दोनों को प्लस करूं तो कितना आएगा, सात और छः तेरह, आठ और पाँच तेरह और एक चौदह, पाँच छः सात आठ और एक नौ, चार और एक दो छः, सिक्स नाइन फोर थ्री। यदि मैं थर्ड रो को देखूं तो क्या है six nine four three, six nine four three है। देखो आप यहां से भी पता लगा सकते हो, four plus two six, four plus two six, और जो लास्ट वाली रो है उसमें क्या सोच सकते हो, यदि यहाँ पे थ्री होता है, थ्री में से टू गए वन हो सकता था, तो पॉसिबिलिटी क्या है कि मैं फर्स्ट रो में से सेकेंड रो को फिर माइनस करूंगी। कैसे, देखिए यहीं पे स्टार्ट कर देते हैं इसका। यदि मैं इसे माइनस करूं फोर थ्री फाइव सिक्स को टू फाइव एट सेवन पे, क्या यही हमारा सीक्वेंस आ रहा है? देखिए सोलह में से सात गए, नौ ही होता है भाई, ठीक है। फिर यहाँ पे कितना बचा चार, चौदह में से आठ गए छः, यहाँ पे कितना बचा? दो, बारह में से पांच गए सात, यहाँ पे कितना बचा? तीन, तीन में से दो गए एक। इसका मतलब क्या है, हमारा क्वेश्चन मार्क वाली प्लेस पे कौन सा नंबर आ रहा है हमारा? सेवन। तो one seven six nine, one seven six nine इसका आंसर होगा। मतलब सेवन जो है वो जो Missing Number है वो है हमारा सेवन। क्लियर है? ये हमारी आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन था। मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट क्लास में इसी जोश के साथ, इसी क्वेश्चंस के साथ। बहुत सारे क्वेश्चंस और होंगे। Bye bye, take care, God bless you.